नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आईफोन्स एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़, अगर आप भी जानना चाहते हो कि आईफोन्स एप्लीकेशन है क्या और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़, सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर में जाके आपको आईफोन्स एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। तो प्ले स्टोर में आने के बाद सर्च करेंगे आईफोन्स, तो ये एप्लीकेशन आ जाएगी, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। तो गाइज़, यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ, आप भी इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद नीचे के साइड में यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, इसको 3.4 स्टार मिले हुए हैं, 90 इसके रिव्यूज़ है, 3 प्लस इसको रेटेड मिले हुए हैं, ठीक है ना। इसी के साथ 1 करोड़ प्लस इसकी जो है डाउनलोडिंग है। अब गाइस, मैं आपको बता देता हूँ कि आईफोन्स एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है इसके अंदर आपको जो अलग अलग फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे, अलग अलग वॉलपेपर यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। 1000 प्लस यहाँ पर इसके ऊपर जो आपको वॉलपेपर और फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर आप जो है हाईलाइट्स कवर फोटो भी यहाँ पर आप जो इंस्टाग्राम के लिए यहाँ पर जो है डाउनलोड कर सकते हो, लोगो लगाने के लिए वगैरह। और कीबोर्ड भी यहाँ पर आपको एक यूनिक सा कीबोर्ड मिलेगा, मतलब इसमें फ़ॉन्ट्स मिल मिल जाएंगे अलग अलग जो कि यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप जो वॉलपेपर यूज़ कर सकते हो यूनिक से। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो स्टिकर्स देखने हैं तो स्टिकर्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत सारे फीचर्स इस एप्लीकेशन के अंदर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे फर्स्ट आपके सामने कुछ इस तरह से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो यहाँ पर कनेक्शन रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ रहा है, मतलब यहाँ पर सबसे पहले आपको वीपीएन को कनेक्ट करना होगा। इसके अंदर ऑटोमेटिकली वीपीएन कनेक्ट होगा। तो चलिए यहाँ पर हम ओके पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम ओके पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर जो वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन जो रहेगी हमारे सामने ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो ऊपर की साइड से देख तो यहाँ पर वीपीएन का आइकॉन आ रहा है, मतलब वीपीएन कनेक्ट हो चुका है। अब गाइस, सबसे फर्स्ट हमारे सामने जो welcome to fonts लिखा हुआ रहा है, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लोज करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद मोर यहाँ पर देख सकते हो ten thousand live and four K wallpapers, दस हज़ार से ज़्यादा यहाँ पर हमारे पास जो है वॉलपेपर होंगे, ठीक है ना। चलिए हम कंटिन्यू पे क्लिक क्लिक करते जाते जब तक एप्लीकेशन ओपन ना हो जाए, ठीक है ना। तो देख सकते हो हमारी अब एप्लीकेशन ओपन ओपन हो चुकी है। यहाँ पर ऐड आ रही है तो ऐड को हम यहाँ से क्लोज करेंगे। ऐड को क्लोज करने के बाद यहाँ पर गाइस आप देखेंगे कि हमारी जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो चुकी है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमें पहले ऑप्शन के अंदर वॉलपेपर आ रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की साइड में लोडिंग is wallpaper लिखा हुआ आ रहा है, मतलब वॉलपेपर is loading. तो यहाँ पर इस तरह से वॉलपेपर आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। लाइव फोर के वॉलपेपर रहेगा जो कि गाइज यहाँ पर आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर पाएंगे। तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर होम पेज के अंदर डायरेक्टली आपको वॉलपेपर मिलेंगे। तो अगर आप इन वॉलपेपर को जैसे स्वाइप अप करेंगे उसके बाद यहाँ पर अलग आपके सामने वॉलपेपर आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर वॉलपेपर सबसे पहले लोडिंग होगा, बीच में यहाँ पर ऐड चल रही है तो हम ऐड को इसे यहाँ से पॉज करेंगे और इसके साथ यहाँ पर नीचे के साइड में जो वॉलपेपर ये लोडिंग हो रहा है, ठीक है ना, ये ऑटोमेटिकली फिलहाल जो है वॉलपेपर अपने फ़ोन में ओपन हो जाएगा। जैसे ये कंप्लीट होगा लोडिंग उसके बाद ऑटोमेटिकली इस तरह से जो अपने फ़ोन में ये ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। अब गाइस अगर आप इसे अपनी होम स्क्रीन पर सेट करना चाहते हो, यहाँ पर इसे जो है अपने मोबाइल के स्क्रीन पर सेट करना चाहते हो, लॉक स्क्रीन पर, तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए यहाँ पर जो सेव वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेट वॉलपेपर। तो यहाँ पर सेट वॉलपेपर के ऊपर आपको क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा होम स्क्रीन एंड यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा home screen and lock screen, ठीक है ना। तो अगर आप अपनी होम स्क्रीन पर रखना चाहते हो तो होम स्क्रीन पर पर क्लिक कर लीजिए और लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन दोनों पर रखना चाहते हो तो ये दोनों वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है ना। तो चलिए मैं ये वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब गाइस ये जो वॉलपेपर है हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर सेट हो चुका है, होम स्क्रीन और स्क्रीन पर दोनों पर, ठीक है ना, लॉक स्क्रीन पर। तो आप भी सेट करना चाहते हो तो यहाँ से कोई भी यूनिक से आप वॉलपेपर सेलेक्ट कर सकते हो, उसे अपनी मोबाइल की होम स्क्रीन में सेट कर सकते हो। तो चलिए अब यहाँ पर ये वॉलपेपर वाला ऑप्शन मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट फीचर इसके अंदर क्या आने वाला वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले ऐड आ रही है, हम इस ऐड को यहाँ से ऊपर की साइड से क्लोज करेंगे। ऐड को क्लोज करने के बाद अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर जो है नेक्स्ट वाला ऑप्शन है, ठीक है ना। यहाँ पर आपका वॉलपेपर वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर सक्सेसफुली जो है सेट हो चुका है, ठीक है ना। तो चलिए हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो जैसे यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद ऊपर की साइड से हम इसे क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो वॉलपेपर्स का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है ना। तो वॉलपेपर्स कैसे रहेंगे, मतलब लाइव वाले नहीं, जो फोटोज़ रहते हैं वो वॉलपेपर आपको मिलेंगे। देख सकते हो सबसे पहले तो यहाँ पर कंट्री के अगर आपको फ्लैग चाहिए तो फ्लैग भी बहुत सारे अलग अलग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ यहाँ पर नीचे की साइड में आएंगे तो यहाँ पर हॉट कैटेगरीज लिखे हुए हैं, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखते हो आपको जो है नीचे के साइड में बहुत सारे अलग अलग वॉलपेपर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जैसे आप नीचे आते जाएंगे यहाँ पर अलग अलग मिलेंगे, जैसे कि लाइव वाला आप देखते हो, यहाँ पर लाइव वाला देखते हो, उसके बाद 4K wallpapers देखते हो, उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी आप देखते हो एनिमल्स है, उसके बाद सेलिब्रिटीज़ है, स्पोर्ट्स है। यहाँ पर अलग अलग आपको जो है कैटेगरीज भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से जिस भी कैटेगरी के आपको जो है अपना वॉलपेपर चाहिए वो यहाँ पर कैटेगरी आप जो सेलेक्ट कर सकते हो। तो गाइज़ यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग यूनिक से वॉलपेपर नीचे के साइड में जाते जैसे ही आप यहाँ पर स्क्रॉल करते जाओगे अलग अलग यहाँ पर आपको जो है वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो भी वॉलपेपर्स आपको यूज़ करना है यहाँ से आप जो है कर सकते हो अपनी मोबाइल के होम स्क्रीन पर, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर थर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो कवर आर्ट गैलरी का ऑप्शन, मतलब बहुत सारे यहाँ पर जो लोगो आपको देखने को मिलेंगे। आप अपने इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के लिए किसी के लिए भी यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। कोई भी लोगो जो भी आपको पसंद है उसे डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ से ईजिली इस तरह से जो डाउनलोड कर सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पर जो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे नीचे की साइड में। डाउनलोड करना है तो ऊपर की साइड में यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो अलाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये जो है परमिशन मांगेगा। उसके बाद यहाँ पर इसे जो अपने फ़ोन में आप जो है डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर परमिशन पे अलाउ कर लिया। अब फिर से डाउनलोड पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये जो है लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर जो हमारे सामने इसका जो नेक्स्ट पेज रहे नेक्स्ट पेज रहेगा वो हमारे सामने आ जाएगा, ठीक है ना। तो अब गाइस यहाँ पर देखते हो इसे हम ऐड को क्लोज करेंगे। अब देख सकते हो कॉन्ग्रेचुलेशन डाउनलोड कवर आर्ट, तो ये डाउनलोड हो चुका है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से इसे हम इसे क्लोज करेंगे, ठीक है ना। क्लोज करने के बाद यहाँ से जो फोर्थ वाला ऑप्शन है कीबोर्ड वाला। अब गाइस यहाँ पर अगर आप जो फॉन्ट इनेबल करना चाहते हो, आई फॉन्ट्स के जो न्यू फॉन्ट्स है, कीबोर्ड्स है, वो इनेबल करना चाहते हो तो यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो अपनी सेटिंग ओपन हो जाएगी, तो सेटिंग में यहाँ पर आई फॉन्ट्स आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम आई फॉन्ट्स को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये आई फोन सेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से हम जो है बैक आएंगे, ठीक है ना।
बैक आने के बाद हमारे कीबोर्ड में आई फॉन्ट्स जो है सेट हो चुका है। इसके जो फॉन्ट्स रहेंगे वो भी सेट हो जाएंगे, जो कीबोर्ड्स रहेंगे वो भी अपने फ़ोन में जो है सेट हो जाएंगे, ठीक है ना। तो ये वाला ऑप्शन भी हमने यहाँ पर यूज़ कर लिया। तो चलिए अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक आएंगे। बैक आने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट फीचर क्या मिलने वाला वो भी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर ये हो चुका है। अब गाइस यहाँ से हम बैक आते हैं क्योंकि हमने इसे जो है यूज़ कर लिया, ठीक है ना, मतलब अपने फ़ोन में इसे सेट कर लिया। अब गाइस फोर्थ वाला जो ऑप्शन है, अब फाइव वाला, उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टिकर्स वाला ऑप्शन मिलेगा, ठीक है ना। मतलब गाइस यहाँ पर आपके फ़ोन में, आपके व्हाट्सएप के अंदर आपको जो थ्री डी स्टिकर्स है, एसेसरीज है, उसके बाद यहाँ पर आप दोस्तों एंग्री वाले हैं, उसके बाद अलग अलग एनिमल्स वाले एनिमेटेड है, उसके बाद दोस्तों इमोजीज है, एशिया के अलग अलग चाहिए। तो यहाँ पर जो भी आपको बाय चैट्स वगैरह, जो भी सेलिब्रिटीज़ वगैरह, जो भी कैटेगरी में कैरेक्टर चाहिए, जो भी स्टिकर्स चाहिए, वो यहाँ से आप जो अपने व्हाट्सअप में ऐड कर सकते हो, ठीक है। डायरेक्टली आप अपने व्हाट्सअप में ऐड कर पाएंगे। तो जैसा कि गाइस एग्जांपल के लिए इस थ्री डी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, मतलब स्टिकर्स पे क्लिक करते हैं, तो थ्री डी वाला स्टिकर्स यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ से हम कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। फर्स्ट वाला मैं सेलेक्ट करता हूँ, इसके ऊपर मैंने क्लिक कर लिया। अब गाइस यहाँ पर stickers pack added to WhatsApp, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ये एडेड पैक, मतलब मैंने ऑलरेडी पहले से ऐड करके रखा हुआ है, ठीक है। तो दूसरा मैं ऐड करके बताता हूँ। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब गाइस इसके ऊपर ये जो ये पूरा पैक मैंने मतलब ऐड कर लिया, ठीक है ना, ये पूरा पैक ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर दूसरे पैक के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है ना। तो ये वाला पैक हम सेलेक्ट करते हैं, ये वाला स्टिकर सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर देखते हो एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन आएगा। एक्सपोर्ट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद pack is loading, pack is loading आ रहा है। अब गाइस यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे ऐड वाले ऑप्शन पर। तो जैसे ही ऐड पे क्लिक करेंगे उसके बाद पूरा पैक यहाँ पर आपके व्हाट्सएप में ऐड हो जाएगा, ठीक है ना। मतलब आपके व्हाट्सएप में ये जो स्टिकर्स रहेंगे वो सभी स्टिकर्स एक साथ ऐड हो जाएंगे। मतलब एक स्टिकर आप सेलेक्ट करोगे तो उसका जो पूरा पैक रहेगा वो आपके स्टिकर्स में पूरा पूरा का पूरा जो है ऐड हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से ऐड को क्लोज करेंगे, अब नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो इसे क्लोज करेंगे, ठीक है ना। तो ये पूरा पैक जो रहेगा animals three D M X वाला, एक्स मैक्स वाला, वो यहाँ पर पूरा जो ऐड हो जाएगा। उसके बाद थ्री डी लव है, अलग अलग यहाँ पर जो आपको कैटेगरीज भी मिल जाएगी, ठीक है ना। तो जो भी इसमें से ऐड करना चाहते हो पैक स्टिकर्स वाला, वो यहाँ पर ऐड कर सकते हो। उसके बाद सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है वीपीएन वाला, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से आपका जो वीपीएन कनेक्ट हुआ था फर्स्ट में उसे आप क्लोज करना चाहते हो तो क्लोज कर सकते हो, इसे ऑन रखना चाहते हो तो ऑन भी रख सकते हो। चलिए यहाँ पर इसे जो हम बंद कर देते हैं, ठीक है ना। तो इसे हम बंद कर लिया, यहाँ से हमारा जो वीपीएन था वो बंद हो चुका है। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में iFonts एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।